अखिलेश राटी और बजारों की चाल में एक बार फिर से चर्चा होने जा रही है यहाँ पर कृशी फसलों के वायदा और हाजिर बजारों के बारे में जानेंगे कि शाम के कारभारी सतमे क्रिशी फसलों का वैदा बजार काई सली करता हो नजर आ रहा है और उसपर हमारे एकसपर्ट की क्या रहा है कैसे फंडामेंटल से किस कमुлемोटी के अंदर आगे जाके कितनी मनी तेजी देखने को मिल सकती है यह सब देखने की कोशिश करे इस वक्त हमासा जुड़वे हैं मोतिलाल और स्वाल के वाइस प्रेसिडेंट अमिच सजेजा जी अमिच जी बहुत बहुत सवा था आपका मागेड़ाम सीड पर अमिच जी सबसे पहला आपसे कैसर की उपर बात करना चाहूंगा देखने कैसर सीड के नवंबर वाइदा चौंसट सो बासट पर कार्वा करता हूं नजर आ रहा है चासर सो का ही लगा चुका है लगबग डेड़ फीज़ी की तेजी है आपने लास्ट टाइम कैसर का तेजि़ देखने को मिल सकते है आज आपके वो टागेट अची वो नजर आवी है अब आपको इससे आगे क्या लगता है कैसर में कैसर रुज़। रखन रढ़ेगा जी आ बिलकुल जो इनिशियल टागेट से जो हमने किस्ले अफ़ डिसक्तिक लिए थे वो हाचल हो चुक कि हम 7100 तक के सतर भी देखाएंगे अज भी अगर हम देखें तो वॉल्यूम के साथ बाइं आई है तो ओर आल जो ट्रेंड है वो मुझे लगता है तो मुझे लगता है तो मुझे लगता है और रुप उपर ही तरह से लिगता है कोई भी रीजनेवल डिपाती है याने 6300 से 6250 के करीब आता है तो जो नवेशक है वो दुबारा इंटर कर सकते हैं 6900 के में स्रेश हाइज के टार्गेट के लिए तो याने कि यहां से कैसा सीर का जो वाइदा बजार है तेजी की ही और अगर 6600-6800 की क्लोजिंग आती है तो 6900 के भी पार जाता हूँ नजर आ सकता है और आसी वेले की 7100 के भी टागेट हिट करता हूँ नजर आए तो निचले सतर पर खरिदारी की सला लएगी 6600-6600 की जब लेवल्स आए नीचे पे तो वहाँ से जो निवेश के फिरसे निवेश कर सकते हैं कैसा सीर में तेजी की रोजानकी होई यह से अमिजी बात करें गवार गम और गवार सीर की तो देख रहे है कि गवार गम के नवंबर वाइदा 11932 पर है 1280 का ही लागा चुक अब आपको यहां से आगे क्या लगता है क्या यहां से तेजी के बाद गवार कॉंप्लेक्स में एक करेक्शन का दौर आएगा या फिर यहां से और ज़्यादा तेजी देखने को मिलेगी कि कोई भी तेजी के मांपिट में करेक्शन आती है लेकिन जो ट्रेंड है वो भी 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 बाइंसाइड रहेगा जो एक्सेंड़ टाविट है वो मैं दे सकता हूं कि 12,400 का लेके चला जा सकता है लेकिन इस्टेट को इनिशेट करने के लिए आपको हो सकता है कि शॉट तर म कि अधर यही बात करूं तो मुझे लगता है कि गौर सीड में भी मिनिममम 6,800 का लेवल है जो हमें कापी जल में जा सकता है तो गौर सीड में करेंड मांकिट में की जा सकती है और अफसाइड में 6,800 का एक पोजिशनल वी लेकि लिए लिए तो यानिकि गौर कॉंपलेक्स तरौ संहें भी भी तेजी का ही रुजान है अमित जी अधर टागेस दी है आप उन पर खरीदारी करके चिल सकते हैं ने सामीज यह बात करें बिनौला क Killer करें हैं आप सते विघ्ट के दख máy और लेवरर लेषैर हैं ? मेले साब साब से कुछ समय और इसमें जो निए बना रहे जा कडाटा है कि हम विग जूसा है वगांट पचीस सपर कम बीच कि अवेंचली अफसाइड में निकलता हुआ रिखेंगे लेकिन फिलहाल कुछ और समय जबाव बना रहेगा डाउंसाइड में जैसे में बताई कि इनिजेट सपोर्ट हो है और 200-320 के रिजन में है तो बहाँ तक नहें के बाद मैं उम्मीद करता हूँ कि इसने की आसार भी लेकिन फिलहाल मैं शैलों जाली की रिखेंगे की सला रहेगी लेकिन अभी हाल फिलहाल में अमिजी की तरफ से बिनौला कल में उपरी से विकवाली की सला रहेगी यहीं समीजी बात करें अगर मसाला कॉंपलेक्स की तो मसालों में आपको क्या लग रहा है देखने की धनिया और जीरा ये दोनों हल्दी से जादा अच्छे कासे लेवल्स पर ट्रेड करता हूं नजर आ रहे है एक बाद फिल से देखने की जीरा 15,000 की और जाता हूं नजर वह दिखाई देखने की जीरा जाता हूं झालों मुझे लगता है कि इसमें तो कुछ और समय तक का चंशलिशन जहेंगा यहां दो अफ्ते आप देखने की आप जादादार नौसों पचाशन पर पर शपोर्ट होगा तो कुछ और समय का चंशलिशन है लिखेंग उसके बा पर बाइंग पोजिशन बना सकते हैं थोड़ा पेशिंस प्रक्ना होगा क्योंकि एक से दो साइडवेज लेना के बाद आप राइजिस जो हैं अपसाइड रिपल सकते हैं तो यानि कि दनिये में एक वर फिर से तेजी बंती भी नजर आ सकते हैं लंबी अवदी में 8500 से 8700 तक के लेवस दनिये के वादा बजार में देखने को मिल सकते हैं लेकिन इसके लिए अभी थोड़ा इंतजार करना पड़ सकता है नहीं समय जी बात करें अगर एडिबल ओल कॉंपलेक्स की तो एडिबल ओल में आपको क्या लगता है क्योंकि अब तो देख रहे हैं कि सरसो बारा सो पैसर तक के से लिखाई दे रहे हैं और अप्साइड में हमें देखा है कि उपी सरुपे दबाव के करीड देखने मिला है तो शॉट्टाम बेशिस मुझे लगता है कास करके जब से इंपोर ड्यूटी की कटवकी का नीज आया है एक तरह से सेलिंग का ही प्रेशर बुटाम गार से बारा सो पच्पन का जो एक इमिजेड सर है जो किसले लो था अगर अप्लाइस तो बारा सो तो पंदर से बारा सो बारा सो बीस तक के सबी हमें देखने मिलेंगे तो शॉट्टाम बेशिस मुझे रुपाएँ प्रेशर दिखाई देए और और से लग जो भी चाहर ब्रडक्शन रहने का नुमान है उस्तिक बात कर लिभात या इन्टर्नेशनली देखने दोनों में वे देखने की प्रोडक्शन का मुआंने का अउमान है। दूसरा एक्सपोर्ट भी हायर देख और जो दिमांड वो भी काफी अच्छी कासी निकल के सामने आरी है डुमेस्टिक लेवल पर भी अपको क्या लगता है अब यहां से कॉटन आगे कितने लेवल दिखला पायगा अगे कितने लेवल्स दिखला पायगा अब यहां से रिकॉर्ड जो है एक्सपोर्ट किये हैं कॉटन के तो उसके चलते मुझे लगता है कि यह जो अप्टेंड है बना रहेगा हाला कि बहुती इमेज़ट पर पर एक्टी से जार एक्सो का मुझे करण दिखाए जेता है अगर उसके उपर प्राइज निकलती है तो यह तेजी इमिज़ट पर पर कंटीने होगी अगर एक्सपोर्ट नहीं निकल पार तो पहले हम एक डिप पाएंगे पॉसिबली जो कंसरोडिशन है वो एक्सपोर्ट से ट्वंडी नाइंट नाइंट के लिएगा अला कि जो पोजिशनल रुख है वो पर की तरफ ही होगा हम सब्सक्राइब के लिए यह एकुटिशनल चुटिशनल अजरी यह चीवा कि हम आपकी तरफ से लेंगे आज सेकिंड लास्ट वरकिंग डेय थे ट्रेटिंग लाइगा तर तरफ से किया अर्ट क्या क्यात क्या कमटरी के टॉपिक्स रहेंगे अज़ लगता है कि गवार स इवेंचिल टार्गेट जो होगा उच्छी तार्गेट का लगब हो सकता है बहुत ही नजदी की तारगेट 6,650 का लिए लासता है बहुत है शुक्रिया मिज्जे मैसा जुड़ने के लिए और जानगारी साजा करने के लिए तो यह दे एक छोटा से क्रिशी फसल बजार का अपडेट के शाम के कारुबारी साथ में कौन से क्रिशी फसल किस बापर कारुबार करती भी नज़र आ रही है किस क्रिशी फसल के अंदर कितनी मनी तेजी आगे जाके बंती भी नजर आ सकती है और उस पर हमारे एक्सपर्ट्स की क्या राय है फिलाल बजार्व की चाल में बस इतना ही लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिंसला लगातर यूहीं बना हुआ है मार्केटम से भी पर